ओके, तो फर्स्ट पार्ट में हम लोग क्या सीख चुके हैं अभी तक कि consignment क्या होता है, कंसाइनर कौन है, कंसाइनी क्या है, why we have to do consignment business, consignor ऐसा क्यों सोचता है, किस तरह का अकाउंटिंग करेगा और उसके अंदर अपने को क्या-क्या कैलकुलेशंस करना है। Even last class, last part में, पार्ट नंबर 2 में हम लोगों ने क्या किया था कि जब कंसाइनर कंसाइनी को कॉस्ट पे गुड सेंड करेगा उस टाइम में Consignment Account कैसे बनेगा, कंसाइनर की बुक्स में कंसाइनी का पर्सनल अकाउंट कैसे बनेगा, goods send to consignment account कैसे बनने वाला है, ईच एंड एवरीथिंग हमने चेक किया था, ठीक है। As well as journal entries, consignor अपने बुक्स में क्या-क्या अकाउंटिंग एंट्रीज पास किया था वो सारा हम लोग सीख चुके हैं। क्लियर है? प्रोफॉर्मा सीख लिया था कि इफ इनवॉइस प्राइस पे सेंड करेगा तो क्या-क्या चीज आएगा, क्योंकि इनवॉइस प्राइस पे जब भी सेंड करेगा तो हम लोग को क्या करना है, लोडिंग को रिमूव करना है, ठीक है। जब भी गुड्स सेंड करेगा तो उस पे से भी लोडिंग हटेगा और जब भी क्या होगा गुड्स रिटर्न करेगा उसमें से भी लोडिंग हटेगा। इवन क्लोजिंग स्टॉक को पहले तो हम लोग क्या करेंगे, इनवॉइस प्राइस पे ही कैलकुलेट करेंगे, बाद में उससे रिलेटेड लोडिंग ट्रांसफर कर देंगे स्टॉक रिजर्व में। क्लियर है? तो और फिर प्रोफॉर्मा देखा था कि कॉस्ट पे भेजने से क्या होता है। एक क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जहां पे कंसाइनर कंसाइनी को कॉस्ट में सेंड करता है और हमने देखा था कि उसके अंदर नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस का केस था क्या? यस, एबनॉर्मल लॉस का केस था ना। यहाँ पे 100 टॉयज हमारे क्या हो गए थे, बर्न हो गए थे। क्लियर है? और बैड डेब्ट्स भी हुआ था, but bad debts was borne by the consignor. Why? Because consignor consignee को डेलक्रेडर कमीशन नहीं दे रहा था, ऑर्डिनरी कमीशन दे रहा था, इसीलिए हमने क्या किया था, बैड डेब्ट्स का एक्सपेंस Consignment Account में ही शो किया था, because it is an expense of the consignor जिसका रिइंबर्समेंट कंसाइनी को मिलना चाहिए। यहां तक अपन कर चुके हैं। नाउ आज अपन क्या करेंगे, फ्यू मोर क्वेश्चन जहां पे consignor will send goods to the consignee at invoice price. फिर एक अच्छे क्वेश्चन से कुछ इंस्टीट्यूट के बुक्स में अपन, अपन की मॉड्यूल में वो सारे एक एक करके क्वेश्चंस करेंगे। इससे क्या होगा, आपका Consignment पूरा कंप्लीटली खत्म हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन उठाते हैं जहां पे कंसाइनर कंसाइनी को गुड्स कैसे सेंड करेगा, इनवॉइस प्राइस पे सेंड करेगा। देखो आपके मॉड्यूल में इलस्ट्रेशन नंबर 4 होगा, आपकी मॉड्यूल में इलस्ट्रेशन नंबर 4 होगा, उसको आप लोग रीड करेंगे मेरे साथ में। क्या बोल रहा है, Nike sports company of New Delhi consign 100 shoes to Adidas company of Ahmedabad. यानी ये क्या बोल रहा है?
जब भी हम क्वेश्चन रीड करेंगे तो हम लोग का स्क्रिबलिंग स्टार्ट हो जाना चाहिए Consignment के केस में। जब तक आप स्क्रिबलिंग नहीं करोगे आपके कमांड में चैप्टर नहीं आएगा। स्क्रिबल करना मस्ट है। फिर से बता दूं कि Consignment के चैप्टर में मेजर एडजस्टमेंट एंट्रीज कुछ नहीं होता। क्या क्या होता है? एक तो होता है कैलकुलेशन ऑफ कमीशन, दूसरा होता है calculation of value of closing inventory, and the third is normal and abnormal loss. ये चीजें यदि आपने अच्छे से कैलकुलेट कर ली, बाकी सारी चीजें क्वेश्चन में ही दिया हुआ रहता है। एंड प्रॉपरली जैसे जैसे क्वेश्चन रीड करते हो वैसे वैसे आपका हैंड मूवमेंट्स होना चाहिए। जैसे कि देखो यहाँ पे क्या बोला कि एक न्यू दिल्ली का है और एक क्या है अहमदाबाद। ये मेरा न्यू दिल्ली जो कौन है, नाइकी स्पोर्ट्स कंपनी। ये कौन है? ये है मेरा कंसाइनर। एक बार फिर से मेरे को बता दो कि कंसाइनर जब कंसाइनी को गुड्स भेजता है तो वो क्या डॉक्यूमेंट भेजता है? प्रोफॉर्मा इनवॉइस। लेकिन पीरियड के एंड में कंसाइनी जब बताता है कि मैंने इतना सेल किया, इतना एक्सपेंसेस किया, इतना कमीशन बनता है, वो सारा जो डिटेल होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? अकाउंट सेल, राइट? वो अकाउंट सेल बना के भेजेगा। यहां तक क्लियर था। एंड जब कंसाइनर गुड्स भेजता है तब उसमें भी एक्सपेंसेस होते हैं। इवन कंसाइनी भी गुड्स पहुंचने के बाद कुछ एक्सपेंसेस करता है। Tell me which expenses are considered as direct and which is considered as indirect. Yes, consignor जो करता है वो डायरेक्ट नहीं, ऐसे नहीं बोलेंगे अपन। कंसाइनर जो करता है एक्सपेंसेस वो तो डायरेक्ट होता ही है, as well as if consignee ने कोई ऐसा एक्सपेंस किया है जो गुड्स को घर तक लाने के लिए है, then those expenses are also direct expenses and will be added to the cost of product. यही वाला चीज सीखा था अपन। तो यहाँ पे क्या है, एक न्यू दिल्ली वाला है, एक अपना अहमदाबादिया है, गुज्जू होगा कोई, ठीक है, एडिडास एंड कंपनी। ये है मेरा कंसाइनी। क्या बोल रहा है कि इसने हंड्रेड शूज भेजे हैं। कितने शूज भेजे हैं? हंड्रेड शूज। कितने रुपए में? कॉस्टिंग है पंद्रह सौ रुपए का, लेकिन हमने उसको कितने रुपए में भेजा है? इसका मतलब कंसाइनर उससे कॉस्ट छुपा रहा है। उसके लिए कंसाइनी को तो ऐसे ही लगेगा ना कि ये दो हजार रुपए में बेचना है मुझे, बट Practically देखे from consignor point of view fifteen hundred is the cost and five hundred is the profit, है ना। तो एट द रेट कितना भेजा? टू हंड्रेड ईच। ये क्या है? टू थाउजेंड ईच इनवॉइस प्राइस है ये मेरा। आगे चल के क्या बोला, द कंसाइनर पेड फ्रेट, गुड्स भेजने के लिए उसने कुछ खर्चा भी किया है। इस बाबू ने खर्चा किया, क्या किया?
फ्रेट लगाया टेन थाउजेंड एंड इंश्योरेंस का खर्चा कितना किया? क्या ये सारा आपका डायरेक्ट एक्सपेंस माना जाएगा क्या? यस, कॉस्ट ऑफ गुड्स में ऐड हो जाएगा। During transit ten shoes were totally damaged. वो शूज तो ऐसा होता है पेरिशेबल आइटम की तरह, एक जगह से दूसरी जगह जाएगा तो रास्ते में तो खराब होना नेचुरली है ना शूज, तो ऐसा नहीं होता। यानी इसका मतलब यहाँ पे रास्ते में कहीं पे, रास्ते में कहीं पे क्या हुआ है, दस शूज तो मेरे क्या हो गए, बर्बाद हो गए। ये कैसा लॉस है? Abnormal loss. And abnormal loss is always valued at cost और इनवॉइस। लॉसेस को कॉस्ट पे रिकॉग्नाइज करते हैं या इनवॉइस प्राइस पे? ऑलवेज कॉस्ट, फर्क ही नहीं पड़ता इनवॉइस प्राइस से, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो मुझे एबनॉर्मल लॉस की कैलकुलेशन एक करनी पड़ेगी, कितना रुपए का लॉस हुआ। आगे बढ़ते कहानी क्या बोल रही है, Adidas company took delivery of remaining shoes and paid fifteen thirty for octroi duty. Octroi यानी यहां तक आया, उसके बाद यहां से इसको घर तक लाने में कितना खर्चा लग रहा है, फिफ्टीन थर्टी। टेल मी, क्या ये पंद्रह सौ तीस रुपए भी आपका डायरेक्ट एक्सपेंस है क्या? बट कितने नंबर ऑफ यूनिट्स के लिए? यस, नाइंटी शूज के लिए, ये ध्यान रखना आप। क्लियर है? यानी नाइंटी शूज के लिए दो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, एक तो फ्रेट इंश्योरेंस और दूसरा octroi. Whereas abnormal loss का जब निकालेंगे तब डायरेक्ट एक्सपेंस कितना है, सिर्फ freight and insurance. Octroi will not be included in the cost of abnormal loss units. Clear है ये चीज? तो आगे क्या बोला, Adidas company sent a bank draft to Nike sports company for fifty thousand as advance. यानी उसने एडवांस भेज रखा है, इसको कितना एडवांस दे रखा है, इसने ऑलरेडी इसको एडवांस पे कर रखा है कितना, फिफ्टी थाउजेंड का। And later on sent an account sale. Account sale तो भेजना ही पड़ेगा, अकाउंट सेल के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। अब अकाउंट सेल में उसने क्या क्या लिख के भेजा है, हाँ, eighty shoes had been sold at the rate twenty two hundred each. उसने भेजा था दो हजार में, उसने तो और भी ज्यादा वैल्यू में बेचा है। माइट भी हो सकता है ओवरराइडिंग कमीशन का कोई पॉइंट दिख जाए, नहीं दिखे तो कोई बात नहीं। इसने क्या भेजा कि मैंने अस्सी शूज सेल कर दिए हैं एट द रेट ट्वेंटी टू हंड्रेड, ये इंफॉर्मेशन भेजा उसने।
और क्या बोल रहा होगा उसने, ये भी तो बोला होगा मेरे पॉकेट से ऑक्ट्रॉय लगा हुआ है 1530 रुपए का। कंसाइनी हर एक इंफॉर्मेशन भेजेगा कंसाइनर को। फिर आगे जाके क्या बोलता है, expenses incurred by Adidas company godown rent. तो ये, ये भी बोलेगा उसको कि मेरे पॉकेट से गोडाउन रेंट लगा हुआ है जो मुझे आपसे लेना है 2000। Adidas company is entitled to a commission of 5% on invoice price and 25% on any surplus of sale price over invoice price. ये क्या हो गया? Overriding. This is overriding commission. यानी जब हमें कमीशन कैलकुलेट करना है, जब हम कमीशन कैलकुलेट करेंगे तो क्या होगा? सेलिंग प्राइस पे कितना मिलेगा उसको? सेलिंग प्राइस पे नहीं, इनवॉइस प्राइस पे। पहले तो ऑर्डिनरी कमीशन होगा उसका। ऑर्डिनरी कमीशन कितना मिलेगा? 80 शूज बेचा, इनवॉइस प्राइस था 2200, राइट? यही था क्या? गलत, दो सौ रुपए, दो हजार। इनवॉइस प्राइस तो 2000 था, 2200 is the selling price. Clear है? तो इस पे कितना कमीशन मिलेगा? 5%, तो कितना हो जाएगा मेरा? 8000। उसके बाद ओवरराइडिंग कमीशन भी तो मिलेगा। ओवरराइडिंग कमीशन बोले तो 200 रुपए एक्स्ट्रा कमा के दे रहा है ना वो 80 शूज पे, उस एक्स्ट्रा रेवेन्यू पे कितना कमीशन मिलेगा उसको? यानी टोटल 12,000 उसका कमीशन बनता है। वो भी ये अकाउंट सेल में लिख के भेजेगा। आया समझ में कमीशन वाला पॉइंट? आगे क्या मांगा? Prepare consignment account, consignee's account and the related working notes accounts in the books of the Nike sports company. अब दो चीज पेंडिंग है। क्या पेंडिंग है पता है? एक तो कंसाइनी के पास कितना स्टॉक पड़ा है, कितना पड़ा है? 90 शूज आए थे, उसमें से इसके पास कितने पड़े हैं? 10 शूज, इसका वैल्यू निकालना, प्लस ये जो 10 शूज लॉस्ट हो गए थे इसका एबनॉर्मल लॉस कैलकुलेट करना। पूरे क्वेश्चन में कहीं पे भी ऐसा नहीं बोला कि हमें इंश्योरेंस कंपनी से कुछ मिल रहा है। हाँ माना हमने इंश्योरेंस करवा रखा था, बट इंश्योरेंस कंपनी से कुछ मिल रहा है ऐसा कहीं पे कुछ नहीं लिखा हुआ। इसका मतलब पूरा का पूरा क्या है अपना एबनॉर्मल लॉस है। यदि मैं तुमको यहीं पे क्वेश्चन के साथ साथ बता दूं कि मेरा एबनॉर्मल लॉस कैसे निकलेगा, तो कैसे निकलेगा? एबनॉर्मल लॉस कितना होगा?
दस यूनिट थे जिसका losses are calculated on cost price. Clear है? कॉस्ट प्राइस कितना था? पंद्रह सौ रुपए, पंद्रह हजार। इसमें एक्सपेंसेस भी ऐड हो जाएंगे। टोटल डायरेक्ट एक्सपेंस कितना लगा था? ग्यारह हजार पांच सौ, but it was for hundred shoes, तो टेन शूज के लिए कितना होगा? ग्यारह सौ पचास। तो टोटल एबनॉर्मल लॉस कितना हो गया? Sixteen thousand one hundred and fifty. निकल गया ये वाला पार्ट, एबनॉर्मल लॉस भी हो गया। एक इंपॉर्टेंट पार्ट रह रहा है हमारा क्या? क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, अब क्लोजिंग स्टॉक पहले हम क्या, किस वैल्यू पे निकालेंगे? जब भी इनवॉइस प्राइस पे सेंड होता है पहले हम इनवॉइस प्राइस पे ही कैलकुलेट करते हैं, बाद में उसमें से लोडिंग हटाते हैं। क्लियर है? तो इसके पास जो ये स्टॉक है टेन यूनिट्स, कितने रुपीस का है? दो हजार का एट इनवॉइस प्राइस, प्लस इसमें क्या होगा? डायरेक्ट एक्सपेंस ऐड होंगे। डायरेक्ट एक्सपेंस कितना? एक तो था eleven five hundred divided by hundred into ten, right? कितना आ जाएगा? ग्यारह सौ पचास प्लस और एक डायरेक्ट एक्सपेंस लगा था ना फिफ्टीन थर्टी, वो भी तो आएगा। Fifteen thirty divided by ninety into ten, one seventy. Clear है ये चीज? हाँ, यहां तक क्लियर है आप लोग को? तो अब बताओ कितना हो गया total cost? Twenty thousand plus eleven fifty plus one seventy, two one three two zero. But but ये तो क्या है, इसमें तो लोडिंग एडेड है ना, तो इसमें मेरा स्टॉक रिजर्व भी है एक, और कॉस्ट। स्टॉक रिजर्व कितना है, मतलब लोडिंग कितना है? टेन इंटू फाइव हंड्रेड, पांच सौ रुपए तो लोडिंग है मेरा। कॉस्ट प्राइस कितना था? पंद्रह सौ, और कितने में भेजा था कंसाइनर ने? दो हजार में, तो पांच सौ रुपए क्या है लोडिंग। इसका मतलब ten into five hundred, five thousand is my stock reserve. Twenty one three twenty से यदि हम फाइव थाउजेंड हटा दे तो कितना बचेगा? Sixteen three twenty is the cost. Clear है ये चीज? तो पूरा का पूरा क्वेश्चन हमने ब्रेक कर लिया, इससे ज्यादा कोई इंफॉर्मेशन है ही नहीं। ठीक है, अब आराम से आप मेरे साथ साथ में प्रेजेंटेशन करेंगे, फिर मैं आपको टाइम दूंगा, आप इसको आराम से लिख लेना।
सबसे पहले सर्टेन वर्किंग नोट्स बना लेते हैं। Number one, calculation of abnormal loss. कोई फर्क नहीं पड़ता है आप एग्जाम में पहले वर्किंग नोट बनाओ या लास्ट में बनाओ। देखो एग्जाम में हमें आंसर पता नहीं होता है तो आंसर्स निकालना होता है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यदि आप पहले Consignment का एक पेज छोड़ दिया और बाद में वर्किंग नोट बना रहे हो तभी भी चलेगा, और पहले वर्किंग नोट बना लिया और बाद में Consignment अकाउंट तभी भी करेक्ट है। ठीक है, तो एबनॉर्मल लॉस कैसे निकाला था? Cost value of shoes lost कितना? 10 into 1500, 15,000 plus direct expenses कितना था? 11,150 डिवाइडेड बाई 100 शूज, और 10 शूज पे कितना होगा? 1150। तो टोटल लॉस कितना? 16,150। पूरे क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला कि इंश्योरेंस कंपनी कितना पे करी है या फिर कितना क्लेम एडमिट किया है। इसका मतलब पूरा का पूरा क्या है, मेरा लॉस है ये। एंड फिर से बोल रहा हूं, ध्यान रखना, abnormal losses are calculated at cost price only. Loss कोई भी हो वो मेरा कॉस्ट प्राइस पे ही कैलकुलेट होता है। Number 2, calculation of commission. कितना कमीशन? एक मेरा ऑर्डिनरी कमीशन, ऑर्डिनरी कमीशन कितना बनेगा अपना? 80 यूनिट सेल किया था एट इनवॉइस प्राइस 2000, यानी 1,60,000 का 5%, 8,000। उसके बाद ओवरराइडिंग कमीशन 80 यूनिट्स दो सौ रुपये एक्स्ट्रा करके सेल किया, उस पर 25% का कमीशन मिलेगा, दैट इज 4000। तो ये कितना हो गया, 12,000। आई होप यहां तक क्लियर है। Then calculation of value of closing inventory, stock unsold at invoice price, 10 units था 2000 का यानी 20,000 plus direct expenses 11,150 divided by 100 into 10, 1150। और एक लगा था ना, कितना एक्सपेंसेस था वो 1530, वो तो 90 यूनिट्स भी लगा था मेरा, 170, 21, 320। Therefore stock reserve कितना होगा, 10 into 500, 5000। क्या यहां तक आपको Parts क्लियर है क्वेश्चन का? ठीक है, इफ ये बन गया तो Consignment अकाउंट बनाने में आपको 5 मिनट लगना चाहिए। देखो कैसे Consignment अकाउंट फटाफट बन सकता है। सबसे पहले क्या होगा, in the books of, in the books of बताइए, Nike sports company consignment to Adidas company Ahmedabad, ये बनाएंगे अपन।
Consignment अकाउंट से इजी और इससे इजी चैप्टर तो कुछ हो ही नहीं सकता। सबसे पहले उसने गुड्स भेजा था, ओपनिंग स्टॉक तो कुछ था नहीं, तो गुड्स सेंट ऑन consignment, कितने गुड्स भेजे थे? 100 shoes at invoice price 2000, तो क्या हो जाएगा? 2 लाख। फिर उसने अपने पॉकेट से खर्चा किया था फ्रेट एंड इंश्योरेंस का 11,150। लो अलग अलग कितना? 10,000, 1,150। खुश कितना था? 11,500। ओके, 11,500, ठीक है, कोई बात नहीं, लिखने में मिस्टेक हुआ। उसके बाद कंसाइनी के खर्चे टू एडिडास कंपनी, क्या क्या देंगे हम उसको? एक तो वो हमसे मांगेगा ऑक्ट्रॉय का खर्चा, ऑक्ट्रॉय का कितना किया था? 1530। एक वो मांगेगा हमसे अपना गोडाउन रेंट, और क्या मांगने वाला है वो हमसे? गोडाउन रेंट 2000 का था वो मांगेगा, प्लस वो अपना कमीशन मांगेगा, राइट। और कमीशन के लिए हम लोग वर्किंग नोट बना चुके हैं, that is working note number 2। तो एग्जाम में रेफरेंस देके आ जाना कि भैया एग्जामिनर आपको चेक करना है कि मैं ये कमीशन कहाँ से लेके आया, तो जाके मेरा वर्किंग नोट नंबर 2 चेक कर ले। 12,000, यानी टोटल कितना पे करना है? 15,530 is an expense for the consignor which needs to be reimbursed to the consignee. ये हो गया। फिर कंसाइनी ने बेचा था माल, माल बेचेगा तो वो पैसा मिलना है कंसाइनी से। बाई एडिडास कंपनी उसने सेल किया, कितना सेल किया? 80 यूनिट सेल किया 220 रुपए में, तो इतना पूरा का पूरा पैसा ही तो लेना है उससे। झूठो 220 नहीं है वो, 2200 है। क्या करते हो सवेरे सवेरे? 1,76,000, ठीक है। कुछ गुड्स हमारे क्या हो गए?
बाय पूरा का पूरा लॉस ही है क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी ने तो कुछ दिया ही नहीं। तो वर्किंग नोट नंबर क्या था मेरा? वन। कितना हुआ था एबनॉर्मल लॉस? सोलह हजार एक सौ पचास। क्लियर है ये? अब क्या करना है, देखो इन्वेंट्री विद consignment लिखने से पहले क्या इस पे लोडिंग है? ये लोडिंग हटाना पड़ेगा। By goods sent on consignment, bracket में लोडिंग वर्ड यूज कर लेते हैं अपन। कितना लोडिंग था? हंड्रेड इंटू पांच सौ रुपए करके फिफ्टी थाउजेंड का लोडिंग है, राइट। फिर बाय इन्वेंटरी विथ consignment कितना है? अभी निकाला था वर्किंग नोट नंबर थ्री, ट्वेंटी वन थ्री ट्वेंटी, वर्किंग नोट नंबर थ्री, ट्वेंटी वन थ्री ट्वेंटी। क्या इसमें भी कुछ लोडिंग एडेड है? तो वो लोडिंग एलिमिनेट कर देंगे हम इस तरफ। To stock reserve loading on closing stock, that was five thousand. अब नेट बैलेंस मुझे क्या पता चल जाएगा? प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम consignment कितना आएगा फटाफट बताना मुझे। वन सेवेंटी सिक्स का सेल किया, सिक्सटीन वन फिफ्टी का लॉस हुआ, फिफ्टी थाउजेंड टू वन थ्री टू जीरो, टू सिक्सटी थ्री फोर सेवेंटी माइनस टू लाख माइनस इलेवन फाइव हंड्रेड माइनस फिफ्टीन फाइव थर्टी माइनस फाइव थाउजेंड, थर्टी वन फोर फोर्टी to profit and loss account profit thirty one thousand four hundred and forty. Easy है, एक बार इंफॉर्मेशन ब्रेक कर लिया, अच्छे से आपने निकाल लिया और एग्जाम में पढ़ते वक्त ऐसे स्क्रिबलिंग कर लिया आपने, उसके बाद तो दो मिनट लगेगा इस क्वेश्चन को करने में। क्या मांगा था? Consignment account and consignee's account. Consignee account भी एक बार पहले मेरे साथ बना लो। कंसाइनी कौन है यहाँ पे? एडिडास एंड कंपनी।
तो उसने सेल किया तो कंसाइनर ने एंट्री क्या किया था? Adidas and company account debit to consignment account, to consignment account. कितना रुपए लेना था? 1,76,000 सेल वाला रुपए उससे लेना है ना, प्लस उसने एडवांस दे रखा है कितना, 50,000 का उसने हमें एडवांस दे रखा है, प्लस उसको हमसे मिलना है, क्या क्या मिलना है, एक तो ऑक्ट्रॉय का पैसा मिलना है उसको, दैट वाज 1530, और क्या मिलना है, गोडाउन रेंट मिलना है 2000, एंड कमीशन भी मिलना है ना उसको, दैट इज 12,000। क्लियर है ये चीज? तो नेट क्या करना है हमें, कंसाइनर से, कंसाइनी से लेना है या देना है? और क्वेश्चन ने क्या बोला था, कुछ बोला है क्या? आप बैलेंस सीडी भी रख सकते हो या फिर हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि हमें कंसाइनी से पैसा मिल चुका है पूरा का पूरा जितना मिलना था at the end of the accounting period. तो आप यहाँ पे बाय बैलेंस सीडी भी कर सकते हैं और क्या मान सकते हैं कि रिमेनिंग बैलेंस,
इंश्योरेंस सेटल हुआ है फोर्टी थाउजेंड
हाँ कहाँ है इंश्योरेंस,
पुराना वाला।
ठीक है, कोई भी इंश्योरेंस था ही नहीं अपने पास में,
इंश्योरेंस।
पैसा मिला नहीं इंश्योरेंस कंपनी से, ठीक है। इफ पुराने बुक्स में तो थोड़ा सा नए वाले मॉड्यूल से क्रॉस चेक कर लेना। तो यहाँ पे कितना नेट बैलेंस हमें मिलना है कंसाइनी से, 1,10,470। क्लियर है ये चीज, ठीक है। सो विद दिस, इस तरीके से हम लोग इनवॉइस प्राइस के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आई होप क्लियर है। इफ आप लोग आराम से इस तरीके से स्क्रिबल करके इंफॉर्मेशन को ब्रेक कर लो, उसके बाद consignment में कुछ रहता ही नहीं है। अब आप आराम से इसको नोट डाउन कीजिए, ठीक है। उसके बाद और एक अच्छा क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आप आराम से इसको नोट डाउन कर लीजिए।
ठीक है, ये चीज पढ़ेंगे अब हम लोग कि कंसाइनी अपने बुक्स में क्या-क्या और कब-कब अकाउंटिंग करता है। जब भी कंसाइनी को गुड्स रिसीव होता है कंसाइनर से, तब वो कुछ भी अकाउंटिंग एंट्री नहीं करेगा। जब कंसाइनी सेल करेगा, सेल करेगा तो क्या होगा, उसके पास या तो पैसा आएगा या तो कैश सेल्स होगा या फिर क्रेडिट सेल्स होगा। पैसा आएगा तो वो क्या करेगा, अपने पास कैश या बैंक को डेबिट कर लेगा। एंड इफ क्रेडिट सेल्स किया है तो वो क्या करेगा, डेटर को डेबिट कर लेगा। बट क्या वो उसको टू सेल्स लिखेगा क्या? वो उसका गुड्स नहीं है, उसको ये पैसा किसको देना है, कंसाइनर को, इसलिए वो क्या करेगा, कंसाइनर को क्रेडिट करेगा। फिर जब भी कंसाइनी एक्सपेंसेस इनकर करेगा तो वो क्या करेगा, उसके पॉकेट से पैसा जाएगा, बट ये पैसा उसके लिए खर्चा नहीं है, एक्सपेंस नहीं है, होता तो वो अपने बुक्स में एक्सपेंस को डेबिट करता, बट अब वो किसको डेबिट करेगा, कंसाइनर को, क्योंकि ये पैसा उसको क्या करना है, कंसाइनर से लेना है। क्लियर है? और क्या करेगा कंसाइनी, कंसाइनी जब भी अपना कमीशन इनकम ड्यू करेगा, when commission is due from consignor, consignor से वो इनकम लेगा तो वो क्या करेगा, कंसाइनर से लेना है और उसके लिए इनकम है, तो consignor debit to commission income, यही करेगा। उसके बाद में क्या होगा और क्या हो सकता है,
बिल पे कर पे कर।
एडवांस में पे कर दिया, when advance is paid by consignee और bill is accepted, तो कंसाइनी क्या एंट्री करेगा, उसने कंसाइनर को दिया, कंसाइनर डेबिट टू बैंक और bills payable account. If bad debts हो गया, इफ बैड डेब्ट्स हो गया, if bad debt and no Del Credere commission, तब ये बैड डेब्ट्स का एक्सपेंस कौन बियर करेगा? कंसाइनर बियर करेगा। कंसाइनर बियर करेगा तो ये तो अपने बुक्स में क्या करेगा, दिखाएगा नहीं ना एक्सपेंस को। तो एक बार के लिए लेकिन उसको अकाउंटिंग तो करना पड़ेगा। क्या अकाउंटिंग करेगा? सबसे पहले वो करेगा बैड डेब्ट्स डेबिट टू डेटर्स। उसके बाद में सेकंड अकाउंटिंग क्या करेगा वो, ये बैड डेब्ट्स अभी तो ऐसा लग रहा है कि कंसाइनी की बुक्स में एक्सपेंस है, बट Practically किसका है? तो यानी कंसाइनी बोलेगा मुझे कंसाइनर से और पैसा लेना है फॉर बैड डेब्ट्स। क्लियर है? लेकिन if if bad debt and Del Credere commission is paid, तब क्या होगा? उस कंडीशन में ये एंट्री अपना सेम रहेगा। लेकिन अब देखो क्या हो रहा है, कंसाइनी को ही एक्सपेंस बियर करना था तो ये कंसाइनी के बुक्स में एक्सपेंस होगा। Consignee will set off this expense against commission income, क्योंकि इसके लिए वो ज्यादा कमीशन चार्ज कर रहे हैं ना, तो वो क्या करेगा, अपनी कमीशन इनकम के साथ में सेट ऑफ कर देगा। Commission account debit to bad debt account. I hope आप लोग को समझ में आ गया कि कंसाइनी अपने बुक्स में क्या-क्या अकाउंटिंग एंट्री करता है। क्लियर है? बस इतना ही कमीशन अकाउंटिंग एंट्रीज कंसाइनी अपनी बुक्स में करेगा। अब हम लोग करेंगे इलस्ट्रेशन नंबर अपने मॉड्यूल का क्वेश्चन नंबर 6 एंड देन 7। एक बार 6 और 7 हमसे हो गया अच्छे से, उसके बाद consignment का अच्छे से आप सारे के सारे क्वेश्चन कर पाओगे। बस प्रोसेस आप लोग ध्यान में रखना। क्लियर है? तो आओ अपन साथ में करते हैं क्वेश्चन नंबर और I can say illustration number 6। एकदम इजी है, शांति से पूरा क्वेश्चन को बस स्टोरी को ब्रेक कर लो, आराम से क्वेश्चन अपने आप हो जाएगा। लेजर अकाउंट अपने को बनाना आता है, जर्नल एंट्रीज अपने को आता है, तो करना क्या है, कैलकुलेशन से तो करना है। कैलकुलेशन करने के टाइम ध्यान में क्या रखना होता है, सबसे पहले चीज ध्यान में रखनी होती है कि कौन सा डायरेक्ट एक्सपेंस है और कौन सा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। सबसे पहला सिली मिस्टेक्स वहीं करते हैं। क्लियर है? तो इसीलिए क्वेश्चन रीड करते करते आप क्या किया करो, टाइम ग्राफ बनाओ और उसको ब्रेक करते जाओ, क्या क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। एक बार वो हो गया, उसके बाद तो पूरा का पूरा consignment अकाउंट हो चाहे जर्नल एंट्री हो, उसको करने में 5 मिनट लगेंगे। क्लियर है? And I am damn sure exam में इससे 10 मार्क का क्वेश्चन आएगा ही आएगा consignment का। तो आपको ये टॉपिक यदि कंट्रोल में है तो 10 मार्क तो फ्री के, सबसे फटाफट होता है ये चैप्टर।
तो देखो, Vikram milk foods company limited of Vikrampur sends to Sundar stores Sonipur 5000 kgs of baby foods packed in 2000 tins of net weight 1 kg and 6000 packets. यानी क्या करता है, विक्रम मिल्क फूड एक कंसाइनर है, वो अपने कंसाइनी सुंदर स्टोर्स को 5000 किलो का बेबी फूड भेज रहा है, लेकिन किस तरीके से, दो तरह का पैकिंग है। एक तो टीना में भेजता है वो, कितना रुपए का एक एक टीना है, टीन जो होता है एक एक किलो का, आपने देखा होगा ना घी के टीन जो होते हैं वन केजी के, जैसे बाबा पतंजलि का आता है, तो वो हो गया, उसमें भेजता है बेबी फूड। और एक कैसे भेजता है, पैकेट्स में, हाफ हाफ केजी के पैकेट्स, वो प्लास्टिक वाले पैकेट्स देखे ना घी तेल वाले, तो उसी तरह के बेबी फूड को वो पैक करके भेज रहा है। तो यानी दो तरह का पैकेजिंग है, 2000 टीन भेजा एक किलो करके, तो यानी 2000 किलो तो वहां हो गया। फिर 6000 पैकेट्स भेजे आधा किलो करके, यानी 3000 केजीज वहां हो गए, मेरा 5000 केजीज का हिसाब मिल गया। देखो सिंपल है, 2000 टीन भेजा है, एक किलो का एक टीन है, तो 2000 किलो का माल तो ये हो गया टीन के फॉर्म में, और पैकेट के फॉर्म में क्या है, टोटल 6000 पैकेट है, और एक पैकेट तुम्हारा कितना है, आधा किलो का, हाफ केजी, तो इसका मतलब टोटल कितना हो गया, 3000 केजीज, तो टोटल कितना हो गया, 5000 किलो का हिसाब मैच हो गया। आगे बढ़ते हैं। The consignee's commission was fixed at 5% of sales proceeds. ये इंपॉर्टेंट होता है, सेल प्रोसीड यानी जितना वो माल बेचेगा, जितने रुपए में सेल वैल्यू पे, उस पे 5% कमीशन मिलेगा उसको। The cost price and selling price of the product were as under. देखो क्वेश्चन में कॉस्ट प्राइस भी दिया हुआ है और क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस भी अपने पास में अवेलेबल है। क्लियर है? तो अपन कहीं से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो लोडिंग वाला पार्ट शो कर सकते हो या फिर लोडिंग वाला पार्ट शो नहीं भी कर सकते हैं, दोनों वे पॉसिबल है ना। जब आपके पास कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों है, सेलिंग प्राइस का मतलब क्या होता है, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट, तो हम सेलिंग प्राइस से अकाउंटिंग करें चाहे कॉस्ट प्राइस से करें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बिकॉज जब आप सेलिंग प्राइस यानी इनवॉइस प्राइस से जब करते हो तो लोडिंग एलिमिनेट करते हैं, और जब कॉस्ट प्राइस से करते हैं तो लोडिंग एलिमिनेट नहीं करना। The consignment was booked on freight to pay basis. इसका मतलब क्या है?
वो भी है।
यस, टू पे का मतलब होता है जहां से consignment निकला है वहां ट्रांसपोर्टर को आप बोल दिया गया है कि जहां आप डेस्टिनेशन पे पहुंचाएंगे ना, तो डेस्टिनेशन पे जो आपसे रिसीव करने आएगा ना वो बंदा आपको पे करेगा।
इसको टू पे बोलते हैं। नॉर्मली तो कंसाइनर अपने पॉकेट से ही दे देता है इमीडिएटली ट्रांसपोर्ट का खर्चा, लेकिन हो सकता है माइट भी उसको लगता हो कि ट्रांसपोर्टर जो है नया है, सेफली गुड्स नहीं पहुंचाया, तो इसलिए वो क्या करता है, टू पे बेसिस पे गुड्स भेजता है। टू पे का मतलब होता है डेस्टिनेशन पॉइंट में जो गुड्स रिसीव करेगा ना, that person will pay you the transportation charges. Clear है? तो हमारा यहां तक समझ में आता है। इसका मतलब ये टू पे पे जितना भी है इट्स अ डायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि गुड्स घर तक लाने के लिए इस एक्सपेंसेस को तो करना ही पड़ेगा ना। Freight charges came to 2% of selling value, और फ्रेट चार्जेस लगा कितना मेरा? 2% of selling value. One case containing 51 kgs of tin was lost in transit and the transporter carrier admitted a claim of rupees 450. इसका मतलब क्या? हम्म,
पचास
50 टिन रास्ते में गुम गया। It is a normal loss और abnormal loss for you? Hmm,
नॉर्मल।
Abnormal loss. तो इसका कॉस्ट, अब देखो जो ये ट्रांसपोर्ट का फ्रेट का खर्चा लगा, सबसे पहले मुझे तुम लोग फ्रेट एक्सपेंस निकाल के बताओ कि मेरा फ्रेट चार्जेस कितना लगा होगा। 2% of selling value, 2% of selling value बोले तो मेरा सेलिंग प्राइस कितना था? 2000 किलो, और एक किलो को अपन कितने में बेच सकते हैं? सेलिंग प्राइस तो दिया हुआ है ना 15 रुपए, 15 रुपीज, तो कितना हो गया? 30,000 प्लस 6000 पैकेट्स हाफ केजी वाले कैसे बेच सकते हैं अपन? एक पैकेट का सेलिंग प्राइस कितना है? तो यानी मेरा सेलिंग प्राइस कितना 42,000 होगा, टोटल 72,000। क्लियर है? ये देखो यहाँ पे दिया हुआ है ना अपने को cost price and selling price per KG and per packet. तो हमें फ्रेट किस बेसिस पे निकालना है? ऑन सेल्स वैल्यू। तो मेरा सेल वैल्यू तो यही होगा, एज्यूम करते हैं सारा का सारा माल बेच देंगे तो मेरा टोटल सेल वैल्यू तो यही आना है, उसका 2% मेरा फ्रेट है, तो इसका मतलब फ्रेट हुआ कितना, कितना आ गया अपना फ्रेट?
1440। क्लियर है ये चीज? This 1440 is a direct expense for us, क्योंकि ये तो क्या है, गुड्स कंसाइनर के यहां से निकला तभी ड्यू हो चुका था। अब रास्ते में गुड्स को कुछ भी हो, बट ये एक्सपेंस तो हो चुका ना, पूरा लग चुका। तो चाहे पे इस पॉइंट पे करो, चाहे पे इस पॉइंट पे करो, बट ये एक्सपेंस तो यहां जर्नी स्टार्ट होते ही लग ड्यू हो चुका था। क्लियर है? तो 1440 is a direct expense on our 2000 kgs and 6000 packets. Clear है? यहां तक पार्ट क्लियर है? आगे देखो क्या बोला, at the end of the first half year the following information is gathered from the account sale sent by the consignee. Consignee ने अकाउंट सेल भेजा, क्या बोला कि मैंने 1500 तो टीन बेच दिए और 4000 पैकेट बेच दिए आपके। क्लियर है? स्टोर रेंट एंड इंश्योरेंस उसके पॉकेट से इतना लगा है, तो वो हमसे क्या करेगा, रिकवर करेगा। क्लियर है? कमीशन, कमीशन कितना देना पड़ेगा अपने को उसको, 5% ऑफ सेल्स प्रोसीड, 5% ऑफ सेल्स प्रोसीड। उसने कितना बेचा, 1500 किलो, जिसका सेलिंग प्राइस 15 रुपए, और 4000 पैकेट जिसका सेलिंग प्राइस, इसका 5% कमीशन मिलेगा ना उसको। कितना आ जाएगा कमीशन उसका, कितना, राइट, 2525 कमीशन आ जाएगा उसका। क्लियर है? ऑलमोस्ट सब कुछ ब्रेक कर चुके हो तुम, और कुछ बचा ही नहीं है। कुछ लॉस हुआ था, एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस का वैल्यू निकालना है। तो ये क्वेश्चन कैसे करना चाहते हो, कॉस्ट पे कंसाइनर कंसाइनी को भेजे वैसे करना है या फिर इनवॉइस प्राइस पे, दोनों वे पॉसिबल है। And cost is much easy because वहां पे लोडिंग हटाना नहीं होता, तो एकदम सिंप्लीफाइड है। देखो मेरे साथ एक एक करके करना इस क्वेश्चन को। Illustration number 6, it is one of the very good question, ठीक है? आपको एग्जाम से पहले अच्छे से इसको revise करके जाना है। Illustration number 6, first of all I will be preparing certain working notes. जरूरत है अपने को, आगे जरूरत आएगा, जैसे कि कैलकुलेशन ऑफ फ्रेट। फ्रेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, सेल वैल्यू पे, टोटल सेल वैल्यू का कितना परसेंट, 2%। तो मेरा टोटल सेल वैल्यू कितना होगा बताओ, दो हजार किलो वाले पंद्रह रुपए में बिकेंगे, प्लस छह हजार पैकेट का सेलिंग प्राइस है seven rupees. This is my total sale value which is seventy two thousand. Therefore freight कितना होगा? सेवेंटी टू थाउजेंड का टू परसेंट, फोर्टीन फोर्टी। क्या ये चीज क्लियर है? फ्रेट निकालने में किसी को इशू है? किसी को भी इशू नहीं हुआ? और क्या क्या इंफॉर्मेशन चाहिए अपने को? कैलकुलेशन ऑफ एक कमीशन चाहिए होता है, कमीशन चाहिएगा अपने को, क्लियर है? कमीशन कैसे निकालेंगे? उसकी सेल प्रोसीड्स का कितना परसेंट, तो उसने जितना बेचा है, कितना बेच दिया? पंद्रह सौ किलो, जिसका सेलिंग प्राइस एक किलो वाला टीन का पंद्रह रुपए था, प्लस चार हजार पैकेट बेचे हैं आधा किलो वाले, जिसका सेलिंग प्राइस हाफ केजी वाले, जिसका सेलिंग प्राइस कितना था? सेवन रुपीज। इतना टोटल उसने सेल किया, क्लियर है? उसका कितना परसेंट? फाइव परसेंट। तो मेरा कमीशन आ गया टू फाइव टू फाइव। उसके बाद में एबनॉर्मल लॉस हुआ था ना, रास्ते में कुछ खराब हो गए थे, कितने खराब हो गए मेरे? पचास टिन वन केजी वाले, हाँ सिर्फ वही खराब हुआ, पैकेट्स को कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो देखो calculation of abnormal loss cost price of tin lost, उसका कॉस्ट प्राइस कितना है अपना? टोटल पचास टिन गए, जिसका एक टिन का वैल्यू कितना था? दस रुपए, पांच सौ रुपए, प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस, फ्रेट लगा था ना, प्लस फ्रेट। फ्रेट कैसे निकालेंगे इसका?
नहीं, डायरेक्ट आप क्या करो, अलग अलग हुए ना, फोर्टीन फोर्टी तो पैकेट्स और टीन दोनों पे कंबाइन करके लगा है। सिंपली क्या ले लो, इस पचास टीन का सेल प्राइस ले लो, उस सेल वैल्यू का दो परसेंट, क्योंकि मेरा फ्रेट क्या है, two percent of selling value. तो पचास टीन का सेलिंग वैल्यू क्या है, एक टीन को अपन पंद्रह रुपए में बेच सकते हैं, तो पचास टीन को इतने में बेचेंगे, इसका टू परसेंट फ्रेट होगा मेरा पंद्रह रुपए। टोटल लॉस कितना हुआ है, पांच सौ पंद्रह। इसमें से क्या इंश्योरेंस कंपनी कुछ दे रही है क्या, माइनस इंश्योरेंस क्लेम मिल रहा है अपने को साढ़े चार सौ रुपए, तो नेट लॉस कितना, सिक्सटी फाइव का आपका नेट लॉस। एकदम कंफर्टेबली निकाल लिया हमने। यहां तक आई थिंक किसी को कोई इश्यू फ्रेट निकालने में, कमीशन निकालने में और एबनॉर्मल लॉस को कैलकुलेट करने में। और एक चीज चाहिए इंपॉर्टेंट एलिमेंट, क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यू। तो number four, value of closing inventory कितना बचा है मेरे पास में, टोटल कितने टीन थे भेजे थे हमने, दो हजार टीन भेजे थे हमने, उसमें से रास्ते में पचास खत्म हो गए, बचा वन नाइन फाइव जीरो टीन, उसमें से क्या कर दिया, पंद्रह सौ तो सेल कर दिया आपने, तो आपके स्टॉक में कितने हैं, तो वन केजी टीन की बात करूं तो कितना, फोर फिफ्टी टीन है क्या, अरे बाकी लोग फोर फिफ्टी वन केजी टीन है अपने पास में, जिसका कॉस्ट प्राइस कितना, टेन, चार हजार पांच सौ, क्लियर है। और पैकेट्स कितना है, हाफ के जी पैकेट कितने हैं, टोटल हमने सेंड किए थे सिक्स थाउजेंड, उसमें से फोर थाउजेंड सेल हो गया तो टू थाउजेंड, जिसका एक पैकेट का कॉस्ट प्राइस कितना है, छह रुपए, तो बारह हजार। टेल मी क्या यही मेरा वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक होगा क्या?
क्या भैया ऐसे कैसे हो सकता है, अभी तक आपने डायरेक्ट एक्सपेंसेस तो कंसीडर किए ही नहीं है। ओ वो भी करना था क्या, ठीक है, बुरा क्यों मानते हो, अभी कर लेते हैं। कैसे निकलेगा, 450 टीन सेलिंग प्राइस 15 रुपए, क्योंकि हमेशा फ्रेट किस पे है, सेल वैल्यू पे है, प्लस 2000 पैकेट जिसका सेल वैल्यू है कितना, 7 रुपए, इसका 2%, राइट, 415, 16915। Now it will take me 2 to 3 minutes to prepare the consignment account. देखो कितना फटाफट अपन Consignment अकाउंट बना लेंगे। पहले तो बताओ किसकी बुक्स में बना रहे हैं, in the books of Vikram Milk Foods Company Limited, right. Consignment to किसको किया था, सोनेपुरी, हाँ वो पूरा लिख सकते थे, consignment to Sundar store Sonepuri account, consignment to Sundar stores Sonepuri account. अब इससे इजी और हलवा चीज तो कुछ हो ही नहीं सकता। Consignment अकाउंट कोई चीज है क्या भैया, इसको भी कोई बनाना होता है क्या? इसको तो हम लोग ऐसे हवा हवा में ही बना लेते हैं 2 मिनट के अंदर में। आप बस ऐसे पलक झपको और Consignment अकाउंट बन जाएगा। ये तो अपने को पता ही है क्या होगा। सबसे पहले to goods sent on consignment, क्या क्या भेजा हमने, अरे बोल भी दो, शर्मा क्यों रहे हो? दो हजार एक किलो वाले जिसकी वैल्यू दस रुपए थी, प्लस छह हजार पैकेट हाफ के जी वाले जिसकी वैल्यू थी सिक्स रुपीज। हमने कॉस्ट प्राइस पे ही कंसीडर किया है। क्लियर है? नहीं क्लियर है तो आराम से मुझसे पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कुछ है ही नहीं भैया कि ये सब में क्लियर नहीं हो। ये तो हलवा जैसा लग रहा है। फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का गुड सेंड किया। तो अब बताओ कंसाइनर ने अपने पॉकेट से कितना एक्सपेंस किया? क्या भैया उस टाइम लिखा हुआ था ना टू पे टू पे, आप चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे, मतलब कंसाइनर ने कोई अपने पॉकेट से एक्सपेंस किया ही नहीं है। सारा एक्सपेंस जिसने किया वो कंसाइनी ने किया है। तो कंसाइनी हमसे लेगा टू सुंदर स्टोर्स, उसको क्या क्या देना है भाई साहब? एक तो फ्रेट, टोटल फ्रेट कितना लगा? वन फोर फोर जीरो। एक तो कंसाइनी हमसे ये मांगेगा, और क्या मांगेगा? रेंट एंड इंश्योरेंस का एक्सपेंस किया था उसने, रेंट एंड इंश्योरेंस भी तो लेगा भैया वो आपसे। हाँ हाँ, कंसाइनी को सब देंगे, सब देंगे, उसका पूरा पेट भरा जाएगा। फिर और कंसाइनी हमसे क्या मांगेगा भैया? कमीशन, उसी के लिए तो वो काम कर रहा है। क्या हमने ऊपर कैलकुलेट किया था? यस। एंड आप लोग एग्जाम में रेफरेंस पॉइंट लिख के आओगे। फ्रेट का वर्किंग नोट नंबर वन था, कमीशन का वर्किंग नोट नंबर कौन सा है अपना? टू। क्लियर है? क्या कुछ और भी देना है अपने को कंसाइनी को? और तो भैया कौन सा आपका सगा संबंधी लगता है जो और देना है? हो गया, इतना ही एग्रीमेंट में बात हुई थी तो इतना ही हुआ था। तो क्या क्या देना है? फोर्टीन फोर्टी, सिक्स हंड्रेड, टू फाइव टू फाइव, इतना देके चुपचाप नक्की करो, सलटाओ उसको, ठीक है, इतना देना है। क्या उसने हमारा कुछ गुड सेल किया था? हाँ किया था। तो क्या हमें उससे लेना है? यस बिल्कुल लेना है उससे। कितना लेना है? बाई सुंदर स्टोर, वो क्या हमारा पैसा लेके बैठ जाएगा क्या? उसने हमारा गुड सेल किया था, कितना रुपीस का सेल किया था बताओ बताओ? पंद्रह सौ पंद्रह रुपए सेलिंग प्राइस, चार हजार सात रुपए सेलिंग प्राइस, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का क्या उसने हमारा सेल किया था क्या?
क्या उसने 50,500 का सेल किया था? क्लियर है ये चीज? उसी पे तो हमने भैया पांच परसेंट कमीशन दिया था, भूल गए क्या इतने जल्दी? ओ हाँ याद आ गया, याद आ गया। फिर अब क्या करें, इन्वेंट्री निकाल दें, उसके पास कितना बचा हुआ है। ऐसे कैसे, फिर से आप भूल गए शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस। अरे नुकसान हुआ था, नुकसान हुआ था तो by profit and loss account bracket में we can write abnormal loss. कितना रुपए का नुकसान हुआ था? 65 का। तो वर्किंग नोट नंबर क्या था ये? 3। एंड जो इंश्योरेंस कंपनी से लेना है वो भी तो ड्यू करना पड़ेगा ना। बाय इंश्योरेंस क्लेम कितना मिल जाएगा अपने को? साढ़े चार सौ। क्या अब खत्म हो गया? हाँ भैया, अब हम लोग एकदम लास्ट में आ चुके हैं। By inventory on consignment working note number कितना बनाया था हमने? फोर। फोर चौका। कितने रुपए का चौका मारा था हमने? 16,915। अब जब आप बैलेंसिंग करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस कंसाइनी के साथ काम करके आपका प्रॉफिट हुआ या फिर लॉस हुआ। क्या हुआ है इस कंसाइनी के साथ काम करके आपका? अपेरेंटली देख के तो लग रहा है क्रेडिट साइड ज्यादा है, इसका मतलब आपने प्रॉफिट कमाया है। To profit and loss account balancing figure, आपने प्रॉफिट कमाया होगा this plus this plus this plus this minus this minus this, it is 7365। क्या आपने इतना प्रॉफिट अर्न किया है? हाँ, इतना प्रॉफिट हमने अर्न किया है। तो सुंदर स्टोर का अकाउंट भी भाई बैलेंस कर दो, फिर देख लो उसका क्या हिसाब बनता है। ये तो हमने वो निकाला है कि हमने सुंदर स्टोर के साथ काम करके कितना पैसा नेट अर्न किया है। अब सुंदर स्टोर का हिसाब भी क्या करे, खत्म करे, तो सुंदर स्टोर अकाउंट बनाना पड़ेगा। नाम बड़ा अच्छा है सुंदर स्टोर, और सुंदर नहीं हुआ तो वो टू Consignment Account, कितना सेल किया था उसने हमारा गुड्स? पचास हजार पांच सौ रुपए का। वो तो भैया Consignment Account से देखने से पता चल रहा है। फिर क्या उसने कुछ भी एडवांस दिया था क्या? नहीं दिया था, तो हमें उसको क्या क्या देना है?
क्या क्या देना है? अरे भैया अभी तो Consignment Account में लिखा था फ्रेट देना है फोर्टीन फोर्टी का, रेंट एंड इंश्योरेंस का रिम्बर्समेंट करना है उसको। भाई रिम्बर्समेंट क्या होता है? ये रिम्बर्समेंट कुछ नहीं होता है। जब आप किसी और के बिहाफ में एक्सपेंसेस बियर करो तो सामने वाला जब आपको वो एक्सपेंस का पैसा घुरा के दे दे, उसी को अपन बोलते हैं रिम्बर्समेंट। भैया हम लोग को कब मिलेगा? ट्यूशन फीस में कुछ नहीं मिलेगा, बट जब आप आर्टिकलशिप में जाओगे, इंटर में जाने के बाद, तो आपको बहुत बार कन्वेंस और फूड का रिम्बर्समेंट मिलेगा। तब आपको समझ में आएगा कि रिम्बर्समेंट होता क्या है और उसकी खुशी इतनी क्यों है। क्योंकि जब एक बार पॉकेट से आउटफ्लो हो जाता है तो पॉकेट हल्की हल्की फील होती है, बट अचानक वो क्लब होके जब आता है ना, वो खुशी नेक्स्ट लेवल है। और ये खुशी सिर्फ एक आर्टिकल समझ सकता है रिम्बर्समेंट की। फोर फाइव सिक्स फाइव बैलेंस क्या करेंगे भैया, कितना बार बताएं, अभी तो हिसाब कर रहे हैं ना उसका, तो सेटल्ड करो। हमें उससे रिसीव करना चाहिए, रिसीव करना था फिफ्टी फाइव हंड्रेड और उसको पे करना है फोर्टी फाइव सिक्स फाइव, तो अब क्या करें, बैलेंसिंग फिगर पे कर दो। Forty five nine thirty five balancing figure हम क्या करेंगे, उसको पे कर देंगे। एंड ऐसे मेरा Consignment खत्म हो गया। आई होप ये क्वेश्चन आपको अब एकदम क्रिस्टल क्लियर है। So with this we have covered few more illustrations. Last part और एक रहेगा जहां पे हम लोग क्या करेंगे, इंस्टीट्यूट के कुछ और अच्छे क्वेश्चंस को कवर करेंगे एंड फिर हंड्रेड परसेंट हमारा एग्जाम ओरिएंटेड, जहां से कैसा क्वेश्चंस आ सकता है, किस तरीके से आ सकता है, Consignment में कैसे प्रोसेस होना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, चलो thank you, that's all for today.